Hello everyone, welcome to knowledge centre for you. तो आज की वीडियो में हम यूरोप महाद्वीप के सभी देशों की राजधानी और मुद्रा को कवर करेंगे। इसी के साथ यूरोप महाद्वीप के महत्वपूर्ण तथ्य को भी हम पढ़ेंगे। इसके पहले वाली वीडियो में हमने एशिया महाद्वीप के सभी देशों की राजधानी, मुद्रा, करेंसी कोड, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और संसद, तो एक ही वीडियो में मैंने ये सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को कवर किया था। तो आपने इसके पहले वाली एशिया महाद्वीप के वीडियो नहीं देखी होगी तो आपको उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उस वीडियो को भी आप ज़रूर देखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट थी वो भी वीडियो। तो बिना टाइम वेस्ट किए ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, यूरोप महाद्वीप ये विश्व के सात महाद्वीपों में से एक है और इसका क्षेत्रफल एक करोड़ चार लाख अट्ठानवे हज़ार वर्ग किलोमीटर है। यूरोप एशिया महाद्वीप से पूरी तरह से जुड़ा हुआ है और एशिया से यूरोप का विभाजन इसके पूर्व में स्थित यूराल पर्वत के जल विभाजक जैसे यूराल नदी, कैस्पियन सागर, काकेश पर्वत श्रृंखला और दक्षिण पश्चिम में स्थित काले सागर के द्वारा होता है। यूरोप के उत्तर में आर्कटिक महासागर और अन्य जल निकाय और पश्चिम में अटलांटिक महासागर, दक्षिण में भूमध्य सागर, दक्षिण पश्चिम में काला सागर और इससे जुड़े जलमार्ग स्थित हैं। तो हमने यूरोप महाद्वीप के बारे में जान लिया। अब हम इसके देश और राजधानी मुद्रा देख लेते हैं। पहला देश है अंडोरा। तो यहाँ की राजधानी है अंडोराला बेला और मुद्रा है यूरो। अल्बानिया, अल्बानिया की राजधानी तिराना है और मुद्रा है लेक। आइसलैंड, तो आइसलैंड की कैपिटल ये रेक्जाविक है और करेंसी है क्रोना। इटली का कैपिटल ये रोम है और यहाँ की करेंसी ये यूरो है। एस्टोनिया, तो एस्टोनिया की राजधानी तल्लीन है और करेंसी है यूरो। ऑस्ट्रिया, ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना है और करेंसी है यूरो। यूरोप का अगला देश है कोसोवो। तो कोसोवो की राजधानी प्रिस्टिना है और करेंसी ये यूरो है। क्रोएशिया, यहाँ की राजधानी जाग्रेब है और करेंसी ये कुना है। चेक गणराज्य, तो चेक गणराज्य की राजधानी प्राग है और चेक क्रोना यहाँ की करेंसी है। जर्मनी, जर्मनी की राजधानी बर्लिन है और करेंसी है यूरो। डेनमार्क, तो डेनमार्क की राजधानी कोपेनहेगन है और डेनिश क्रोन ये यहाँ की करेंसी है। नीदरलैंड यानी हॉलैंड, तो यहाँ की राजधानी एम्स्टर्डम है और यूरो ये यहाँ की करेंसी है। नॉर्वे, नॉर्वे की राजधानी ओस्लो है और नॉर्वे या क्रोन ये यहाँ की करेंसी है। पुर्तगाल, तो लिस्बन यहाँ की राजधानी और यूरो ये यहाँ की करेंसी है। पोलैंड, पोलैंड की राजधानी है वॉर्सो, नई ज्लोती यहाँ की करेंसी है। फिनलैंड, तो यहाँ की राजधानी हेलसिंकी है और यहाँ की करेंसी ये यूरो है। फ्रांस, तो फ्रांस की राजधानी पेरिस है और करेंसी है यूरो। पेरिस से आप याद रखिएगा 2024 के जो ओलंपिक का आयोजन होगा वो फ्रांस के पेरिस में ही होने वाला है, अगले ओलंपिक का आयोजन। और उसके बाद 2028 में जो ओलंपिक का आयोजन होगा वो लॉस एंजलिस में होगा, तो आप यहाँ से ये भी याद रखिएगा। नेक्स्ट है बुल्गारिया, तो बुल्गारिया की राजधानी सोफिया है और लेव यहाँ की करेंसी है। अगला है बेलारूस, बेलारूस की राजधानी मिस्क है और यहाँ की करेंसी है बेलारूसी रूबल। बेल्जियम, तो ब्रुसेल्स यहाँ की राजधानी और यूरो ये करेंसी है। बोस्निया हेर्जेगोविना, तो यहाँ की राजधानी है सारजेवो, परिवर्त मार्क ये यहाँ की करेंसी है। मॉन्टेनेग्रो, तो यहाँ की राजधानी पोडगोरिका है और करेंसी है यूरो। माल्टा, बेलेल्टा यहाँ की राजधानी और यूरो ये करेंसी है। मैसेडोनिया, तो यहाँ का कैपिटल स्कोप्जे है और दिनार यहाँ की करेंसी है। मोल्डोवा, तो यहाँ का कैपिटल है चिसनाउ और करेंसी है लियो। मोनाको, मोनाको की राजधानी है मोनाको ही और करेंसी ये यूरो है। यूक्रेन, तो कीव यहाँ की राजधानी और रिबनिया यहाँ की करेंसी है। यूनाइटेड किंगडम की राजधानी लंदन है और पाउंड स्टर्लिंग ये करेंसी है। यूनान की राजधानी है एथेंस और यूरो ये करेंसी है। और अगला देश है यूरोप का रूस, तो रूस की राजधानी मास्को है और रूबल ये यहाँ की करेंसी है। रोमानिया, तो बुखारेस्ट ये रोमानिया की राजधानी, रोमानियन लू ये करेंसी है। अगला देश है लग्जमबर्ग, तो यहाँ की राजधानी का नाम भी यही है और करेंसी ये यूरो है। लातविया, रीगा ये राजधानी है और यूरो ये करेंसी है। लिथुआनिया, तो लिथुआनिया का कैपिटल अगर देख लिया जाए तो विल्नियस यहाँ का कैपिटल है और यूरो ये करेंसी है। लिश्टेनिस्टीन यहाँ का कैपिटल ये वादूस है। स्विस फ्रैंक यहाँ का करेंसी है। सर्बिया की कैपिटल देख ली जाए तो बेलग्रेड यहाँ की कैपिटल और सर्बियाई दिनार ये करेंसी है। सैन मैरिनो, सैन मैरिनो का कैपिटल ये सान मैरिनो है और यूरो ये यहाँ की करेंसी है। स्पेन की कैपिटल है मैड्रिड और यूरो ये करेंसी है। स्लोवाकिया यहाँ का कैपिटल है ब्रातिस्लावा और करेंसी ये यूरो है।
स्लोवेनिया का कैपिटल है ल्युब्लियाना और यूरो ये करेंसी है। स्विट्ज़रलैंड का कैपिटल बर्ने है और स्विस फ्रैंक यहाँ की करेंसी है। स्वीडन का कैपिटल स्टॉकहोम है। स्वीडिश क्रोना ये स्वीडन की करेंसी है। अगला देश है हंगरी। हंगरी की राजधानी बुडापेस्ट है और फोरिंट यहाँ की करेंसी है। होली सी यानी वेटिकन सिटी, तो वेटिकन सिटी का कैपिटल ये वेटिकन सिटी ही है और यहाँ की करेंसी है यूरो। तो ये थे यूरोप के सभी देश। हमने यूरोप के सभी देशों की करेंसी और राजधानी को देखा। अब हम यूरोप के महत्वपूर्ण तथ्य को कवर करते हैं। तो देखिए, यूरोप महाद्वीप का पृष्ठ क्षेत्रफल के आधार पर ये विश्व का दूसरा सबसे छोटा महाद्वीप है। और अगर आपसे पूछ लिया जाए कि विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है तो वो है ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप। और दूसरा सबसे छोटा महाद्वीप ये यूरोप महाद्वीप है। और अगर विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप देख लिया जाए तो वो है एशिया महाद्वीप। ठीक है, यूरोप महाद्वीप एशिया महाद्वीप की पूरी तरह से जुड़ा हुआ है। तो यूरोप और एशिया महाद्वीप ये दोनों ही महाद्वीप आपस में जुड़े हुए हैं और इन दोनों को काकेश पर्वत श्रृंखला अलग-अलग करती है। रूस क्षेत्रफल और आबादी के अनुसार यूरोप महाद्वीप का सबसे बड़ा देश है। ठीक है, यूरोप महाद्वीप का सबसे बड़ा देश ये रूस है क्षेत्रफल और आबादी के अनुसार। तो आप ये भी याद रखिएगा, जबकि वेटिकन सिटी ये सबसे छोटा देश है। तो यूरोप का सबसे बड़ा देश ये रूस है और वेटिकन सिटी ये सबसे छोटा देश है। यूरोप महाद्वीप का सबसे बड़ा शहर ये लंदन है। और देखिए, यूरोप महाद्वीप का सबसे ऊँचा शिखर ये एल्बुर्ज है। तो आप ये भी याद रखिएगा, इसका सबसे बड़ा शिखर, सबसे ऊँचा शिखर ये एल्बुर्ज है, ये यूरोप महाद्वीप में है। और जनसंख्या के हिसाब से यूरोप महाद्वीप ये एशिया और अफ्रीका के बाद तीसरा सबसे अधिक आबादी वाला महाद्वीप है। इस महाद्वीप में स्थित स्विट्ज़रलैंड सबसे सुंदर घड़ियों के निर्माण के लिए जाना जाता है। तो यूरोप में ही स्थित है स्विट्ज़रलैंड, तो सबसे सुंदर शहर के रूप में स्विट्ज़रलैंड जाना जाता है। देखिए, विश्व का सबसे सुंदर शहर पेरिस, जो कि यूरोप महाद्वीप में ही स्थित है। जर्मनी व फ्रांस यूरोप महाद्वीप के प्रमुख लौह उत्पादक देश हैं। और आप ये भी याद रखिएगा, यूरोप महाद्वीप के लौह उत्पादक देश हैं प्रमुख, वो हैं जर्मनी और फ्रांस। ओरिएंट रेल मार्ग यूरोप महाद्वीप का सबसे महत्वपूर्ण रेल मार्ग है। तो रेल मार्ग भी याद रखिएगा, ओरिएंट रेल मार्ग है यहाँ का सबसे महत्वपूर्ण रेल मार्ग। विश्व का सबसे बड़ा महल वेटिकन, जो कि यूरोप महाद्वीप में ही स्थित है। और यूरोप महाद्वीप में स्थित यूक्रेन गणराज्य को विश्व का अन्न भंडार या रोटी की डलिया भी कहा जाता है।
तो यूरोप महाद्वीप में ही है यूक्रेन। तो इसी को विश्व का अन्न भंडार या रोटी की डलिया के नाम से भी जाना जाता है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है ये भी क्वेश्चन। तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की वीडियो। इस वीडियो में हमने यूरोप महाद्वीप के सभी देशों की राजधानी, उनकी मुद्रा और इसी के साथ यूरोप महाद्वीप के कुछ महत्वपूर्ण तथ्य को भी कवर किया। आई होप आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा ताकि उनको भी हेल्प हो। और आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।